दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि Bina bank account ke Paytm wallet में पैसे कैसे ऐड करते हैं। इसकी complete process step by step मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं, तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पे मैंने अपनी Paytm एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है और ओपन करने के बाद में सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि मेरा जो Paytm वॉलेट बैलेंस है वो अभी कितना है। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो Paytm वॉलेट टोटल बैलेंस है वो है पैंसठ रुपये। मगर दोस्तों ऐसा नहीं है, जब मैं इस बैलेंस के ऊपर क्लिक करूंगा तो अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मेरा जो Paytm वॉलेट बैलेंस है वो है जीरो रुपये और जो फ्यूल वॉलेट बैलेंस है वो है पैंसठ रुपये। अब दोस्तों यहाँ पे ये जो फ्यूल वॉलेट बैलेंस है मैं उसे किसी भी तरह से यूज़ नहीं कर सकता हूँ, केवल फ्यूल में ही यूज़ कर सकता हूँ। मगर दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो फ्यूल वॉलेट बैलेंस है उसे मैंने एकदम फ्री में अर्न किया है। तो ऐसे ही अगर आप यहाँ पे कुछ पैसे अर्न करना चाहते हैं फ्यूल वॉलेट बैलेंस को, तो इसके रिगार्डिंग मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। ये रही वीडियो, इस वीडियो का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है। ऊपर आई बटन के ऊपर क्लिक करके भी आप इस वीडियो को देख पाएंगे। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि अगर हमारे पास में bank account नहीं है तो ऐसे में कैसे हम अपने Paytm वॉलेट में पैसे ऐड कर सकते हैं। मगर पैसे को ऐड करेंगे, मगर दोस्तों इससे पहले यहाँ पे बहुत सारे लोग ये भी बोलेंगे कि भैया अभी Paytm की केवाईसी नहीं हो रही है, जब Paytm वॉलेट एक्टिवेट ही नहीं हो रहा है तो Paytm वॉलेट में पैसे कैसे ऐड होंगे। तो यहाँ पे मैं उनको बताना चाहूँगा कि हाँ आप सही है, मगर दोस्तों यहाँ पे ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जिनका कि जो Paytm वॉलेट एक्टिवेट है काफ़ी टाइम से, यानी कि काफ़ी समय से पहले ही एक्टिवेट है, मगर उनके पास में bank account नहीं है, तो वो लोग कैसे अपने Paytm वॉलेट में पैसे ऐड कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पे अगर आपके पास में bank account नहीं है और अगर आप अपने वॉलेट में पैसे ऐड करना चाहते हैं तो इसके कई सारे तरीके हैं। तो पहला जो तरीका है दोस्तों उसके अंदर आपको क्या करना है कि आपको मार्केट में जाना है और मार्केट में आपको बहुत सारे ऐसे शॉपकीपर मिल जाएंगे जो कि Paytm वॉलेट का रिचार्ज करते हैं। मगर दोस्तों Paytm वॉलेट का रिचार्ज करने के लिए वो आपसे पंद्रह बीस पच्चीस तीस रुपए कुछ एक्स्ट्रा ही चार्ज करेंगे, तो ये एक डिसएडवांटेज आपको वहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। और दूसरा जो तरीका है दोस्तों वो ये है कि आप अपने दोस्तों से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि भैया मेरे Paytm वॉलेट का रिचार्ज खत्म हो गया है, थोड़ा सा रिचार्ज कर लो, बदले में मैं आपको पैसे दे दूंगा। इसके बाद में दोस्तों तीसरा जो तरीका वो ये है, एकदम सिंपल सा तरीका है कि अगर आपके पास में bank account नहीं है तो कोई बात नहीं है, मगर आपके घर में बहुत सारे फैमिली मेम्बर हैं जिनके पास में कोई ना कोई bank account तो ज़रूर होगा, और bank account है तो दोस्तों वो UPI एप्लीकेशन का भी यूज़ करते होंगे और उनके पास में डेबिट कार्ड भी होगा। तो अगर आप उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप UPI ऐप से मेरे Paytm वॉलेट का रिचार्ज कर दो तो वो कर देंगे। अगर नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं है, उनके पास में डेबिट कार्ड तो ज़रूर ही होगा जिससे आप खुद से ही अपने Paytm वॉलेट का रिचार्ज कर सकते हैं। कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए हम आते हैं नीचे। जब हम नीचे आते हैं तो यहाँ में हमें Paytm वॉलेट में पैसे को ऐड करने की जो टैब है वो देखने के लिए मिल जाती है। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको पचास रुपये ऐड करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने पचास रुपये को एंटर कर दिया है। करने के बाद में यहाँ पे मैं प्रोसीड टू ऐड फिफ्टी रुपीज़ के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ।
क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे हमें एक नीचे ऑप्शन मिलता है prepaid debit card and credit card का। इसी ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपके घर में जो फैमिली मेंबर है जिनका की डेबिट कार्ड है उनकी डेबिट कार्ड की डिटेल को यहाँ पे फिलअप करना है। चलिए मैं यहाँ पे आपको फिलअप करके दिखा ही देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने भी अपने ही घर के फैमिली मेंबर की जो डेबिट कार्ड की डिटेल है उसे एंटर कर दिया है। इसके बाद में मैं पे के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में दोस्तों ये आपसे कहेगा कि क्या आप इस कार्ड को सेव करना चाहते हैं या फिर नहीं। तो अगर आप करना चाहते हैं तो आप यस कर दीजिएगा, वरना मैं यहाँ पे लिख देता हूँ I will save later. ठीक है, इसके बाद में दोस्तों क्या करना है आपको, यहाँ पे थोड़ी सी प्रोसेसिंग लेगा और लेने के बाद में देखिए आपका जो mobile नंबर है उसके ऊपर आपको वन टाइम पासवर्ड मिलने वाला है। तो यहाँ पे आपको उसे एंटर कर देना है। करने के बाद में देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, पे सिक्योरली का ऑप्शन है, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में फिर से यहाँ पे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुकी है। थोड़ा सा हमें वेट करने के लिए कह रहा है और ऊपर आप देख सकते हैं सक्सेसफुली हमारा जो पचास रुपये है वो हमारे Paytm वॉलेट में ऐड हो चुके हैं।
और इस तरह से दोस्तों आप Bina bank account Paytm wallet में पैसे ऐड कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती है वीडियो पर लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिएगा। इसके रिगार्डिंग कुछ पूछना है कमेंट बॉक्स है, कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई जरूर करूंगा। मगर जाने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट भी है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए।